भारतीय इतिहास शोध संस्थान के निदेशक om jee upadhyay हमारे साथ हैं, ichr के डायरेक्टर हैं। सर, जो इतिहास बदलने की बात है, आरएसएस के 100 साल पूरे हो रहे हैं 2025 में, उससे पहले भारतीय इतिहास को व्यापक रूप से बदला जाएगा या सुधार किया जाएगा, ये एक नैरेटिव है, ये क्या है, इसको सही रूप में कैसे प्रस्तुत करेंगे?
हाँ, इतिहास बदला नहीं जाता, इतिहास तो इतिहास होता है। वास्तव में कई बार उसका जो विमर्श है वो गलत तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। कई देश के इतिहास के साथ ऐसा हुआ कि जब ब्रिटिशर्स यहाँ राज कर रहे थे तो उनका अपना एक लक्ष्य था, एक ऑब्जेक्टिव था, एक ध्येय था, जिसके आधार पर उन्होंने यहाँ इतिहास लेखन किया, कराया। लेकिन उसमें विसंगतियाँ बहुत रहीं, डिस्टॉर्शंस बहुत आईं। दुर्भाग्य से ऐसा हुआ कि आज़ादी के बाद भी शायद इतिहास लेखन की जो दिशा होनी चाहिए थी, जो संतुलन उसमें होना चाहिए था, वो कहीं ना कहीं असंतुलित रह गया। इसलिए जब भी हम कहते हैं कि इतिहास का पुनर्लेखन या इतिहास को फिर नए नैरेटिव्स के साथ, नए विमर्श के साथ, नए शोधों को, नए अनुसंधानों को उसमें समेकित करते हुए प्रस्तुत करना है, तो इसका मतलब कहीं इतिहास को बदलना नहीं होता है, बल्कि उसको और परिष्कृत रूप में और बेहतर बनाकर प्रस्तुत करना होता है। और इतिहास की जहाँ तक बात है, एक बहुत बड़े इतिहास लेखन के विद्वान ने एक बार कहा कि इतिहास इतिहासकार और उसके तथ्यों के मध्य अंतहीन संवाद है, अनएंडिंग डायलॉग। और जब अंतहीन है, इसका मतलब कि नए रिसर्चेज आते हैं तो नए नैरेटिव्स बनेंगे उनके आधार पर। तो केवल यही करना चाहिए कि जैसे जैसे हमें नए रिसर्चेज हमें मिलते जाएं, नए अनुसंधान होते जाएं, उस आधार पर इतिहास की घटनाओं का या उसके आ, उसके बहुत सारे अंगों का एक परिष्कार होना चाहिए और पहले से बेहतर उसको बनाया जाना
अब हम क्या कर रहे हैं, अगर जनता को बताना चाहें कि आज का जो सरकार का एक मॉडल है, मंत्रालय का एक मॉडल है, उसके अनुसार इतिहास को किस तरीके से सुधारा जा रहा है, किस तरीके से उसकी व्याख्या की जा रही है, जो पहले कालखंड थे इतिहास के, प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल, उनकी जगह अब क्या कुछ होने वाला है?
चाहिए। नहीं, जहाँ तक अगर काल विभाजन की बात है, बहुत बड़े वर्ग का इतिहासकारों के मानना है कि जेम्स मिल ने एक बार उसको जब काल विभाजित किया तो उसने हिंदू पीरियड, मुस्लिम पीरियड या हिंदू हिस्ट्री, मुस्लिम हिस्ट्री और ब्रिटिश हिस्ट्री के रूप में उसको कैटेगराइज किया, जिसको बाद में बाद के इतिहासकारों ने ऊपर का केवल कलेवर बदला। हिंदू हिस्ट्री को उन्होंने प्राचीन इतिहास का नाम दे दिया, आ, मुस्लिम हिस्ट्री को उन्होंने मध्यकालीन इतिहास या मेडिवल हिस्ट्री का नाम दे दिया, और जो ब्रिटिश हिस्ट्री है उसको मॉडर्न हिस्ट्री का नाम दे दिया। अभी वास्तव में जिस तरह के सांस्कृतिक जड़ों, क्योंकि भारत एक एकदम अलग तरह का, मैं तो मानता हूं एक इतिहास के विद्यार्थी के रूप में, कि भारत दुनिया का इकलौता शायद प्राचीनतम जीवंत सांस्कृतिक राष्ट्र है।
उस रूप में जो उसकी पहचान है सांस्कृतिक राष्ट्र के रूप में, उसको आधार बनाते हुए काल विभाजन नए सिरे से किया जाना चाहिए उसकी सांस्कृतिक जड़ों को देखते हुए। ये एक बात है।
वो क्या होगा काल विभाजन?
दूसरी बात, वो एक अभी उस पर कुछ भी इस स्टेज पे कहना, क्योंकि वो टेक्स्ट बुक्स का भी मामला बनेगा, इसलिए कुछ बहुत स्पष्ट अथॉरिटेटिव रूप में इस इस स्टेज पे कहना बहुत उचित नहीं है। उस पर आगे अभी काम चल रहा है, एक निर्धारण होगा उस पर। लेकिन जो बहुत सारा असंतुलन है इतिहास लेखन का, वो ठीक किया जाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
जैसे?
जैसे आप ये कहें कि मध्यकाल जो 500 वर्षों का कालखंड है, उसमें हम पूरे देश को जो मेन स्ट्रीम हिस्ट्री है वो दिल्ली सेंट्रिक इतिहास पढ़ाते हैं। ठीक उसी समय जब सल्तनत काल और मुगल काल का इतिहास हम अपने बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य है जिसके गौरव से वो अछूता रह जाता है या वो हम उसको नहीं बता पाते। ठीक उसी समय अहोम साम्राज्य है नॉर्थ ईस्ट में, जिसकी जानकारी हम उसको नहीं दे पाते। तो जो ये असंतुलन है ये ठीक किया जाना चाहिए। और ये इस तरह के डिस्टॉर्शंस बहुत सोच समझकर बहुत स्ट्रैटेजिक तरीके से ब्रिटिश इंटेलेक्ट ने इसको लागू करने का प्रयास किया था, हमारी अपनी सांस्कृतिक जड़ों से काटने का प्रयास किया था, हमको हमें अपने हमारे अपने नॉलेज ट्रेडिशंस के जो रूट्स हैं उनसे अलग करने का प्रयास किया था। उसको ठीक करने का काम निश्चित रूप से होना चाहिए और उस दिशा में बहुत सारी संस्थाएं, हमारा काम तो अनुसंधान का है, शोध का है, हम उसमें बहुत ठीक तरीके से अपना काम, अपना दायित्व निभाने का प्रयास कर रहे हैं। और जो लक्ष्य है वो यही है कि जो असंतुलित और विकृत या विसंगत इतिहास लेखन है उसको ठीक किया जाए।
तो ये जो ठीक किया जाना है उसका कोई एक फॉर्मेट बना है, किस तरीके से वो खांचा बनेगा, नया फॉर्मेट क्या है?
जी, मैंने अभी आपसे जैसे कहा कि जो पूरा कालखंड है इतिहास लेखन का, उसमें जहाँ जहाँ भी हमें इस तरह की विसंगतियाँ दिखाई दे रही हैं, इतिहास नहीं बदलना है, केवल उसके विमर्श को ठीक करना है, उसके नैरेटिव को ठीक करना है। बस उसी पे जो क्रोनोलॉजी को लेके बहुत सारी समस्याएं हैं। सैंड्रोकोटस, मैं एक छोटा सा उदाहरण दूं कि क्रोनोलॉजी की समस्याएं कहाँ से निकलती हैं। सैंड्रोकोटस को हमने सीट एंकर बना दिया और बहुत सारे इतिहासकार, मेरे एक इतिहासकार मित्र हैं, वो कहते हैं कि it's not seat anchor, it's a cheat anchor.
इसको थोड़ा एक्सप्लेन करिए, सैंडोकैंट्रस।
बेसिकली चंद्रगुप्त मौर्य से उसको समीकृत करके और वहीं से इतिहास, जो कम से कम प्राचीन इतिहास है, उसके सारी जो क्रोनोलॉजी है उसको तय करने का प्रयास किया गया। और उसमें कई बार लगता है कि बहुत सारे मिसिंग लिंक्स हैं। तो क्रोनोलॉजी हमारी जो इतिहास है वो बहुत समेट दी गई प्राचीन भारत का जो कालखंड है, इस पे खूब रथलेस रिसर्च की ज़रूरत है। हो भी रहे हैं बहुत सारे नए रिसर्चेस। हमारे साथ ह्यूमैनिटीज़ और सोशल साइंसेज के साथ क्या समस्या है मैं आपको बताऊं बहुत संक्षेप में कि साइंस में जो रिसर्चेज हैं, पिछले डेढ़ सौ साल में जो स्थापनाएँ हुई थी, उसमें से पिछले तीन, तीस साल में जो तीन दशक में जो नए रिसर्चेज आए, उसमें टू थर्ड से ज़्यादा ऑब्सोलीट हो गई, खत्म हो गई, नई थ्योरीज आ गई। लेकिन ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंसेज में कोई भी नई बात एक्सेप्ट करने में बहुत लंबा समय लगता है। हमारे अपने मानस की ये समस्या है कि हमको बहुत लंबा समय लगता है। एक तो इस समस्या को ओवरकम करना बहुत ज़रूरी है। दूसरे, जो नए रिसर्चेज लगातार आ रहे हैं, अभी राखी गढ़ी का एक्सकेवेशन हुआ, सिनौली का एक्सकेवेशन हुआ, उसने बहुत सारे नए तथ्य रिवील किए हैं। क्रोनोलॉजी को बहुत पीछे तक हम लेके जा पा रहे हैं। इस तरह की चीज़ों को इंक्लूड करते हुए एक समेकित पूरे देश का इतिहास, पूरे देश का इतिहास लिखा जाना बहुत ज़रूरी है, नैरेटिव ठीक किया जाना बहुत ज़रूरी है।
ये जो
आज़ादी के अमृत महोत्सव का वर्ष चल रहा है। जब इसकी शुरुआत हमने की तो ये देखा कि अमृत महोत्सव या इसका अभिप्राय क्या है, तो हमें लगा कि इस इतिहास लेखन में इतना ज़्यादा दुख, विषाद और मृत्यु जैसी स्थितियां छोड़ी गई हैं, इतना असंतुलित है। हजारों हजार ऐसे क्रांतिवीर जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी, लेकिन वो कभी मेन स्ट्रीम में शामिल नहीं हो पाए, वो कभी मुख्यधारा में शामिल नहीं हो पाए इतिहास लेखन की। उस अमृत से हमारी पीढ़ियां अभी वंचित हैं। उन्हें नहीं मालूम कि वास्तव में बहुत सारे ऐसे ऐसे क्रांतिवीर हैं जो इस मातृभूमि को आज़ाद कराने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे रहे हैं, लेकिन उनकी कहानी हमारे देश के समक्ष नहीं है, उनकी कहानी हमारी नई पीढ़ी नहीं जानती, उनकी कहानी हमारा विद्यार्थी नहीं जानता। ये जो असंतुलन है या ये जो विसंगति रह गई, उसको ठीक किया जाना बहुत ज़रूरी है।
विवाद तब होता है जब, क्योंकि विद्यार्थियों के पास समय तो सीमित है, उसी में वो पढ़ेंगे, कुछ नया पढ़ें या पुराना पढ़ें, तो रिप्लेसमेंट की बात आती है कि कुछ नायकों को रिप्लेस किया जाएगा, तो क्या कुछ ऐसा होने वाला है?
नहीं, देखिए, मैं कम से कम व्यक्तिगत स्तर पे, अगर मेरा ये आपका ये प्रश्न सांस्थानिक स्तर पे क्या हो रहा है, सरकार के स्तर पे क्या सोचा जा रहा है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन आप मुझसे पूछें तो मैं किसी रिप्लेसमेंट के पक्ष में कभी नहीं रहता। हर व्यक्ति का, जो भी लोग आए, उनका अपना अवदान हो सकता है। समस्या ये है कि किसी के अवदान को अगर छः पंक्ति में बताया जाना चाहिए था, उसको हमने पंद्रह पृष्ठ दे दिए, और किसी के अवदान को वास्तव में पांच पृष्ठ या दस पृष्ठ की जरूरत थी और उनको एक लाइन में निपटा दिया, या शायद वो स्थान भी वो नहीं मिला। ये जो असंतुलन है ये दूर होना चाहिए। किसी को रिप्लेस करने, क्योंकि कम या अधिक अवदान बहुत बड़ी संख्या में लोगों का है। अगर
यानी उपलब्ध स्पेस में ही नए लोगों को भी शामिल किया जाए।
जी बिल्कुल बिल्कुल, उपलब्ध स्पेस में ही उसमें बहुत बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, उसको संतुलित किया जा सकता है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उस पर और पेजेस का भार बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है और कंटेंट बहुत ज़्यादा बढ़ाने की ज़रूरत
एक ये आरोप लगता है कि नेहरू जी ने कम्युनिस्टों को लिखने के लिए दे दिया और उन्होंने असंतुलित तरीके से रखा, ये आरोप कितना सही है?
नहीं। इस पे मैं इस पे कम से कम टिप्पणी करना नहीं चाहूँगा, इस पे टिप्पणी नहीं करूँगा जी।
तो सर, ओवरऑल जो सामान्य लोग हैं वो किस तरीके से लें जब ये कहा जाता है कि आरएसएस इतिहास को नए सिरे से लिखवा रहा है या लिख रहा है, अब ये नई सरकार में नए तरीके से इतिहास लिखा जाएगा, इस बात को आम जनता कैसे समझे?
नहीं, मैं सिर्फ आपको, आप भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद ICHR के निदेशक के रूप में मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए ICHR या NCERT जैसी संस्थाएं जहाँ से पाठ्यक्रम तय होते हैं, तैयार होते हैं, उनकी कुछ कमेटीज़ का सदस्य होने के कारण अभी UGC के LOCF का हमने निर्माण किया जिसका मैं एक सदस्य था। उसमें जो पहला पेपर है द आइडिया ऑफ भारत, वो मेरा बनाया हुआ पेपर है। उस रूप में मैं बात कर सकता हूँ कि प्रयास सिर्फ इतना है कि जो विसंगति रह गई, जो असंतुलन रह गया, उसको ठीक किया जाए। उसमें किसी के महत्व को कम करने का, उसको कम करके आंकने का हमारा कोई, कम से कम मैं ICHR को लेकर यह स्पष्ट रूप से कह सकता हूं कि हमारी कोई मंशा नहीं है कि किसी भी स्थापित व्यक्तित्व के महत्व को कम किया जाए, लेकिन जो दुर्भाग्य से हाशिए पर चले गए या जिन पे अंधेरे में जिनको, जिन पे धूल की परत डाल दी गई, ऐसे जो जो व्यक्तित्व हैं, ऐसे जो क्रांतिवीर हैं, ऐसे जो भी महापुरुष हैं, उनकी जानकारी हमारी नई पीढ़ी को मिल
जैसे छोटे बच्चों का हम विवाद वाले पॉइंट को ले रहे हैं ताकि जनता का इंटरेस्ट होता है, तो जो अकबर को महान पढ़ाया जाता है छोटे बच्चों की क्लास में, क्या ये शब्दावली अभी भी रहेगी या इसे बदला जाएगा?
जी। देखिए, शब्दावलियां, मुझे लगता है कि हमें सच बोलना चाहिए, हमें सत्य बताना चाहिए। अकबर महान है या नहीं ये विद्यार्थी स्वयं तय कर सकता है उस दिन जिस दिन उसे इस सत्य को उस नग्न तरीके से उसके सामने उद्घाटित किया जाए कि अकबर वही है जिसने चित्तौड़ के किले में तीस हजार लोगों का कत्लेआम कराया, जिसमें निर्दोष महिलाएं और बच्चे भी शामिल थे। और महाराणा प्रताप जिनकी महानता पर प्रश्न चिन्ह खड़े कर दिए जाते हैं, वो महाराणा प्रताप का व्यक्तित्व तो ऐसा है कि दिवेर की लड़ाई हो रही होती है और अकबर का एक बहुत निकट निकटस्थ रिश्तेदार शेरमा सुल्तान, मुझे नाम याद आ गया, शेरमा सुल्तान, वो मर रहा है और उसको अपने हाथ से वो मरते हुए शेरमा सुल्तान को पानी पिलाते हैं। ये जो दो व्यक्तित्वों का अंतर है ये विद्यार्थियों के समक्ष आना चाहिए। कौन महान है वो स्वयं तय कर सकता है। अकबर की महानता अगर उसके कार्यों से सिद्ध होती है तो उसमें कोई समस्या नहीं, लेकिन महाराणा प्रताप इस देश में उनकी महानता पर प्रश्न चिन्ह लगे, ये नहीं होना चाहिए।
आपने जो किताब लिखी आइडिया ऑफ India महत्वपूर्ण है, उस आइडिया ऑफ भारत अच्छा पेपर, तो उसका क्या सार है?
आइडिया नहीं, पेपर बना ना, द आइडिया भारत हमने जो LOCF मैंने कहा कि जो पाठ्यक्रम का निर्माण कर रहे हैं, उसमें अभी पाठ्यक्रम बदला गया यूनिवर्सिटी के लेवल का, स्कूल के पाठ्यक्रम को बदलने की का कार्य NCERT कर रही है। भाग्य से मैं उस समिति का सदस्य था और ये काम जो पहला पेपर था वो बनाने की जिम्मेदारी मुझे मिली थी, भारत बोध नाम का पेपर, जिस पे काफ़ी चर्चा भी एकेडमिया में हुई। यद्यप हमने उनकी सारी शंकाओं को निर्मूल करते हुए हमने अपनी ओर से जो उत्तर दिए, उससे मुझे लगता है कि सारे पक्ष संतुष्ट हुए होंगे यथासंभव। उसमें हमने भारत के वास्तव, क्योंकि विद्यार्थियों के साथ समस्या ये है कि पूरी पढ़ाई करने के बाद भी भारत क्या है उसकी उनको समझ नहीं होती। वो कभी दुनिया के बहुत सारे देशों में जब अपने देश को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं तो अपने देश की बात उस रूप में नहीं रख पाते जैसे कोई चीन, जापान या जर्मनी का विद्यार्थी अपने देश को समझता है और अपने देश की बात करता है और रखता है। इसलिए लगा कि ग्रेजुएशन के स्तर पे या स्कूल के स्तर पे भी इस तरह का एक पाठ्यक्रम होना चाहिए कि भारत की समझ उसको हो, भारत के गौरवशाली इतिहास की समझ हो, अगर कुछ गलतियां हुई हैं तो उसकी भी समझ हो और उसके परिणाम की भी समझ हो कि इस तरह की गलतियां करने पे परिणाम ये होता है, इतिहास की वास्तविक समझ हो। ये प्रयास हमारा द आइडिया भारत को लेके था कि जो उसका प्राचीन गौरवशाली इतिहास है, जो साहित्य है, उसकी कम से कम एक बेसिक जानकारी विद्यार्थियों को मिल सके। ये हमारा।
तो इस तरीके से ICHR के निदेशक om ji upadhyay ने बेहद महत्वपूर्ण बातें कही और आज के भारत में इतिहास को किस नजरिए से देखा समझा जाना चाहिए ये बताया। रविकांत, ABP news, दिल्ली।